हम MakeCode for micro:bit simulation website है, उसको यूज़ करते हुए कंप्यूटर प्रोग्रामिंग की कुछ फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स को हैंड्स ऑन तरीके से सीख रहे हैं। अगर आप micro:bit को स्टेप बाय स्टेप समझना चाहते हो तो हमारा free online कोर्स चेक कर सकते हो। कंप्यूटर प्रोग्राम के फंडामेंटल्स में पहले हमने इवेंट्स और इवेंट हैंडलर्स को समझा और अब हम डिफरेंट टाइप्स के VARIABLES को समझ रहे हैं। नेक्स्ट टाइप का जो वेरिएबल है वो String वेरिएबल है, जिसमें कि हम अल्फ़ा न्यूमेरिक वैल्यूज़ को स्टोर कर सकते हैं। जो न्यूमेरिकल VARIABLES हैं उनमें हम केवल न्यूमरल्स को ही स्टोर कर सकते हैं, अल्फ़ाबेट्स या स्पेशल सिम्बल्स को नहीं कर सकते हैं। पर जब हम कोई वेरिएबल डिफाइन करते हैं as a alpha numeric variable, तो उसमें हम नंबर हो या अल्फ़ाबेट हो या कोई स्पेशल कैरेक्टर हो, वो सब कुछ स्टोर कर सकते हैं। तो एक छोटा सा प्रोग्राम लिखते हैं जिसमें हम क्या चाहेंगे कि जब हम पिन ज़ीरो प्रेस करें तो हमारे को micro:bit की एलईडीज़ में डिस्प्ले मिले कोई भी एक नाम और कोई भी एक मैसेज। तो यहाँ पर मैं पिछला प्रोग्राम, पिछले प्रोग्राम की कमांड्स को डिलीट कर रहा हूँ। अब हम क्या चाहते हैं कि हम एक नया वेरिएबल बनाना चाहते हैं जिसमें हम कोई नाम स्टोर करना चाहते हैं। तो यहाँ मैं वेरिएबल में जाके एक तो ये कर सकता हूँ कि जो पहले हमने वेरिएबल बनाया था काउंट, इसको मैं अगर इसका ड्रॉप डाउन मेन्यू दबाता हूँ तो इसको मैं रीनेम कर सकता हूँ या डिलीट कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ इसको डिलीट कर रहा हूँ और उसके बाद मैं वेरिएबल में जाके फिर एक नया वेरिएबल बना रहा हूँ जिस, जिसका मैं नाम दे रहा हूँ नेम। और हम क्या चाहते हैं कि जब हमारा प्रोग्राम शुरू हो तो हम ऑन स्टार्ट ब्लॉक को यूज़ करते हुए नेम नाम के वेरिएबल को इनिशियलाइज़ करना चाहते हैं, पर हम इसके अंदर अल्फ़ा न्यूमेरिक वैल्यूज़ डालना चाहते हैं, अल्फ़ाबेट्स, न्यूमरल्स और स्पेशल कैरेक्टर्स। पर अभी मैं यहाँ पर अगर कोई अल्फ़ाबेट डालता हूँ तो वो एक्सेप्ट नहीं करेगा अल्फ़ाबेट को। तो अगर हम चाहते हैं कि हम इस वेरिएबल को अल्फ़ा न्यूमेरिक वेरिएबल बनाना चाहते हैं, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट वो एक डेसिमल नंबर या न्यूमेरिक वेरिएबल है, तो ये करने के लिए हमारे को एडवांस में जाके टेक्स्ट में जाके ये जो पहला ब्लॉक है टेक्स्ट का, ये लाके हमारे को इसको ड्रैग करना है इस फील्ड के अंदर। अब ये जो नेम वेरिएबल है इसको हमने इनिशियलाइज कर दिया है to become a alpha numeric variable, जैसा वो बता रहा है। अब हम इसमें लेटर, वर्ड या लाइन ऑफ टेक्स्ट जो है वो स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं कहता हूँ कि नाम है बॉन्ड 007 एक्सक्लेमेशन मार्क, मैं ये दिखा रहा हूँ कि आप अल्फ़ा न्यूमेरिक वेरिएबल में अल्फ़ाबेट भी स्टोर कर सकते हो, न्यूमरल्स भी स्टोर कर सकते हो और स्पेशल कैरेक्टर्स भी स्टोर कर सकते हो।
अब हम चाहते हैं फॉर एग्जांपल कि जब भी हम बटन ए दबाएँ तो हमारा micro:bit कहे वेलकम और जो भी हमने यहाँ पर नेम नाम के वेरिएबल में हमने जो भी डाला है। तो ये करने के लिए मैं पहले तो इनपुट में जाके ऑन बटन, तो rather than button A press हम कुछ और ट्राई कर लेते हैं। तो मैं यहाँ कह रहा हूँ कि ऑन पिन ज़ीरो प्रेस्ड, तो मैं कह रहा हूँ कि जब पिन ज़ीरो प्रेस्ड हो तो मुझे जो भी नाम है वो और वेलकम, ये दो चीज़ें आनी चाहिए। तो अगर हम इस तरीके से दो चीज़ों को जोड़ के अपने यहाँ डिस्प्ले करना चाहते हैं तो एडवांस में जाके टेक्स्ट में ही जाके आप यहाँ से ये कमांड ला सकते हो जॉइन, और हम पिन ज़ीरो पे डिस्प्ले चाहते हैं तो मैं यहाँ बेसिक पे जाके कह रहा हूँ not show number, not show LED, not show icon, but show string variable. और कौन सा स्ट्रिंग वेरिएबल है, हम यहाँ कह रहे हैं कि यहाँ पर हम इस तरीके से ये जॉइन कमांड डाल रहे हैं और फिर हम वेरिएबल्स में जाके यहाँ कह रहे हैं कि जो भी नाम है वो, और उसके बाद कह देना वेलकम. और हम चाहते हैं कि नाम और वेलकम के बीच में स्पेस आए, तो मैं यहाँ पर एक स्पेस डाल रहा हूँ, तो अब ये स्पेस भी आएगा। और अब हम इस कमांड को एग्जीक्यूट करके देख सकते हैं। तो हमने कमांड लिखी है कि when pin zero is touched, तो जब मैं पिन ज़ीरो simulator में टच करने के लिए उसको मैं क्लिक करता हूँ तो ये दिखा रहा है कि पिन इज़ टच्ड और हमारे को bond zero zero seven exclamation mark space welcome, ये पूरा मैसेज जो है वो यहाँ पर स्क्रोलिंग तरीके से डिस्प्ले हो रहा है। तो ऑफ कोर्स आप नेम की कोई भी वैल्यू चेंज कर सकते हो, तो मैं अपना नाम डाल सकता हूँ अतुल वेलकम, और इसको अगर मैं एग्जीक्यूट करता हूँ बाय प्रेसिंग पिन ज़ीरो तो ये कह रहा है अतुल, फिर एक स्पेस और वेलकम. तो इस तरीके से आप अल्फ़ा न्यूमेरिक वेरिएबल्स को यूज़ करते हुए अ, कोई भी अल्फ़ा न्यूमेरिक कैरेक्टर्स को अपने micro:bit में डिस्प्ले कर सकते हो या एज पर नीड यूज़ कर सकते हो। अगले वीडियो में हम समझते हैं बूलियन वेरिएबल या बूलियन ऑपरेटर्स।